Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. प्रारूप नियमावली आपने अब तक देख लिया होगा सोशल मीडिया पर, और ये है उत्तर प्रदेश अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालय अध्यापक की भर्ती एवं सेवा शर्त नियमावली 2024। सबसे बड़ा सवाल ये है कि ये असली है या फर्जी है, क्योंकि इसी पर दो धड़े में छात्र बटे हुए हैं। दोस्तों, ये जो नियमावली जारी हुई है, सबसे पहले तो ये अभी प्रारूप नियमावली है, यानी ये ड्राफ्ट है, ये फाइनल नहीं है। इस पर अभी एक बार डिस्कशन होगा और इसमें कुछ चीज़ें ऐड भी हो सकती हैं, कुछ चीज़ें इसमें से निकल भी सकती हैं। उसके बाद फाइनल जो नियमावली है वो जारी की जाएगी। तो पहली चीज़ ये हुआ कि ये प्रारूप है, यानी ड्राफ्ट है, ये कोई फाइनल नियमावली नहीं है। फिर अगला सवाल है कि ये जो ड्राफ्ट नियमावली है ये फर्जी है या असली है। जिस प्रकार से ये नियमावली है आप देखकर ये बिल्कुल समझ सकते हैं कि ये असली ही है, ये कहीं से फर्जी नहीं है। बहुत सारे लोग इसे सिरे से नकार रहे हैं और कह रहे हैं कि ये फर्जी है। मेरा ये मानना है कि ये फर्जी नहीं है। फर्जी इस प्रकार की नियमावली नहीं होती है। ये कोई बैठकर एक छात्र या कुछ लोग कंप्यूटर पर टाइप नहीं कर सकते। इसी प्रकार से ही ओरिजिनल नियमावलियाँ होती हैं। जिस प्रकार से आप देख सकते हैं शिक्षा निदेशालय वगैरह से जो नोटिसें जारी होती हैं या जो नियमावलियाँ होती हैं, ड्राफ्ट होते हैं, वो ऐसा ही होता है। कहीं पर भी कोई स्पेलिंग मिस्टेक, कहीं पर कोई भी एरर आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो ये सही है, ये हमारा मानना है। और अभी आचार संहिता वगैरह चल रहा है, उसके बाद ही फाइनल जो नियमावली है वो जारी की जाएगी। पहली चीज़ ये आपको क्लियर हो गया होगा। बात करते हैं कि इस नियमावली में क्या-क्या चीज़ें हैं, किसको लेकर छात्र परेशान हैं, क्या वो बदलाव हैं जिससे बहुत सारे छात्र प्रभावित हो रहे हैं। तो इसमें बहुत सारे भाग हैं। भाग एक में सामान्य जानकारी दी गई है, किसका क्या मतलब है, ठीक है। सीधे हम चलते हैं भाग दो में। भाग दो में बताया गया है कि किस प्रकार से कौन सी भर्ती होगी। तो किसी इंटरमीडिएट कॉलेज का प्रधानाचार्य या हाई स्कूल का प्रधानाचार्य की जो भर्ती है वो हंड्रेड परसेंट आयोग द्वारा कराया जाएगा। पीजीटी की भर्ती पचास परसेंट आयोग द्वारा, पचास परसेंट प्रमोशन के द्वारा टीजीटी के अभ्यर्थी प्रमोट होंगे। पीजीटी में जो पाँच वर्षों का एक्सपीरियंस रखते हों, ठीक है। फिर टीजीटी में भी हंड्रेड परसेंट भर्ती आयोग द्वारा होगी और प्राथमिक शिक्षक भर्ती भी हंड्रेड परसेंट आयोग द्वारा होगी। तो ये सारी चीज़ें हैं जो बताया गया है कि कौन सा पद कैसे भरा जाएगा, ठीक है। यहाँ पर भाग चार है कि राष्ट्रीयता, यानी भारत का कोई भी नागरिक आवेदन कर सकता है। यहाँ पर डोमिसाइल वगैरह कुछ होता नहीं है, आप सबको पता है। उत्तर प्रदेश में हर राज्य का अभ्यर्थी एलिजिबल होता है। शैक्षिक अर्हता अलग-अलग पदों के लिए अलग-अलग होगा, तो वो आप देख लीजिएगा। आयु सीमा की बात करते हैं, सबसे ज़्यादा बच्चे यहीं पर परेशान हैं। आयु सीमा इसमें बताया गया है सीधे सीधे कि चालीस वर्ष से अधिक आयु नहीं होनी चाहिए, जबकि अभी तक TGT PGT के लिए अपर एज लिमिट का कोई टेंशन नहीं था, कोई भी अपर एज लिमिट होती नहीं थी, साठ साल तक आप आवेदन कर सकते थे।
लेकिन इस प्रारूप नियमावली में बताया गया है कि अपर एज लिमिट 40 वर्ष होनी चाहिए। सामान्य वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए अब 40 वर्ष अपर एज लिमिट होने जा रही है और जो रिजर्व कैंडिडेट होंगे उनको यहाँ पर रिलैक्सेशन मिलेगा। ठीक है, तो टीजीटी हो पीजीटी हो, यहाँ पर प्रधानाचार्य के बारे में भी अलग से नहीं बताया गया है, यानी कि प्रधानाचार्य पद के लिए भी अपर एज लिमिट 40 साल ही रखी गई है। हालांकि प्रधानाचार्य में एक्सपीरियंस वगैरह भी मांगा जाता है, तो वहाँ पर और एक्स्ट्रा एज होना चाहिए था। TGT PGT को लेकर भी छात्र काफ़ी परेशान हैं जिनका 40 वर्ष आयु बीत गया है, क्योंकि रेगुलर भर्तियां आती भी नहीं हैं, भर्तियां लंबी फंसती हैं। 2022 वाली TGT PGT का एग्ज़ाम आज तक नहीं हो पाया, जो पुराने आयोग द्वारा विज्ञापन जारी किया गया था। तो नई भर्तियों में अपर एज लिमिट यहाँ पर 40 साल रखने का एक प्रस्ताव है। यदि इसका पुरजोर विरोध हुआ तो इसमें बदलाव भी हो सकता है, क्योंकि अभी ये ड्राफ्ट ही है, ये आप समझिएगा। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि आप इसे सिरे से नकार नहीं सकते कि ये बिल्कुल फर्जी है और आप अपनी आंखों को बंद कर लीजिए, ऐसा नहीं है, क्योंकि सारी चीज़ें इसमें बिल्कुल एग्जैक्टली सही सही दी गई हैं, जैसे एक प्रारूप होता है। ठीक है, फिर आगे देखिए इसमें कुछ और भी चीज़ें जो इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए जानना ज़रूरी है, जो बदलाव आगे आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, अगला भाग यहाँ पर है जिसमें कि भर्ती की प्रक्रिया के बारे में बताया गया है। इसमें जो पांचों पॉइंट है इसे आप ध्यान से देखिएगा। आयोग, प्रवक्ता और टीजीटी, यानी कि टीजीटी और पीजीटी एवं अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालय से संबद्ध जो प्राथमिक खंड में अध्यापन हेतु प्राथमिक अध्यापक के पद में केवल लिखित परीक्षा आयोजित कराया जाएगा। तो टीजीटी हो, पीजीटी हो या प्राइमरी हो, सिर्फ लिखित परीक्षा से ही आपका चयन होगा, यानी कि पीजीटी से भी इंटरव्यू को समाप्त कर दिया गया है। प्राइमरी और टीजीटी में तो पहले से ही इंटरव्यू नहीं था, लेकिन पीजीटी से भी इंटरव्यू समाप्त हो गया है। साफ साफ बताया गया है। देखिए, प्रवक्ता, फिर आपका प्रशिक्षित स्नातक श्रेणी यानी टीजीटी और प्राथमिक अध्यापक हैं, यहाँ पर भी जो भर्ती है वो लिखित परीक्षा के आधार पर होगी। आगे देखिएगा, लिखित परीक्षा दो घंटे का होगा और यहाँ पर वास्तुनिष्ठ प्रश्न यानी कि एमसीक्यू बहुविकल्पी सवाल पूछे जाएंगे। यहाँ पर संबंधित वैकल्पिक विषय के आधार पर प्रश्न तो पूछे ही जाएंगे, सामान्य ज्ञान भी पूछा जाएगा। तो TGT PGT में अब जीएस आएगा, मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है, पहले मैंने आपको कई बार ये बताया था कि अब आगे से जो भी भर्तियां होंगी उसमें आपके विषय के साथ जीएस भी पूछा जाएगा। दो घंटे का पेपर है, एमसीक्यू आपका पेपर होगा जिसमें विषय के साथ जीएस भी पूछा जाएगा। प्राइमरी वगैरह में तो जीएस पहले से था, TGT PGT में जीएस आपका आएगा, इस बात को आप ध्यान में रखिएगा। 2022 वाले TGT PGT में जीएस आएगा या नहीं आएगा, ये बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे। तो आपके विज्ञापन में जीएस का प्रावधान नहीं था, तो आपसे सिर्फ आपका विषय ही पूछा जाएगा। नई भर्तियों में ये सारी चीज़ें लागू होने जा रही हैं, तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। एज वगैरह का भी जो प्रावधान है वो नई भर्तियों में लागू होगा। आपका भर्ती पहले आया था, यदि आप 2022 वाले में आवेदन किए थे तो आपका भर्ती पुराने नियमावली से ही पूरी की जाएगी। तो अभी तक दो हमें बड़े बदलाव देखने को मिले, एक आपका एज में जो कटौती की गई है, भारी कटौती हुई है, और दूसरा आपका एग्ज़ाम का जो पैटर्न है। ठीक है, इसके अलावा आप चाहें तो ये पूरा जो नियमावली है इसे एक बार पढ़ सकते हैं, कोई डाउट हो, सवाल हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं। यहाँ पर बताया गया है किस प्रकार से पदोन्नति होगी, प्रमोशन कैसे होगा टीजीटी से पीजीटी पद के लिए। तो यदि आप टीजीटी सामाजिक विज्ञान पद पर चयनित हैं तो आपका जो प्रमोशन होगा वो पीजीटी में इन विषयों में होगा। ऐसा नहीं है कि कहीं से कहीं आपको किधर भी प्रमोट कर दिया जाएगा, ठीक है। और टीजीटी साइंस वाले या तो जीव विज्ञान या रसायन विज्ञान के पीजीटी पद पर प्रमोट होंगे, ठीक है। टीजीटी से पीजीटी का प्रमोशन कैसे होगा, किस विषय से होगा, सारी लिस्ट यहाँ पर दी गई है। सही भी है कि सेम रिलेटेड सब्जेक्ट में ही प्रमोशन होगा ताकि आपको पढ़ाने में दिक्कत ना हो, बच्चों को पढ़ने में समझने में कोई समस्या ना आए। बाकी आप देखेंगे एक और बदलाव, परिवीक्षा काल जो प्रोबेशन पीरियड होता है, तो पहले ये एक वर्ष का था माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड से जब भर्ती होती थी, अब इसे बढ़ाकर दो वर्ष कर दिया गया है। तो प्रोबेशन पीरियड दो साल हो गया है। और इसके अलावा वेतनमान वगैरह के बारे में जानकारी दी गई है कि इसको कितनी सैलरी मिलेगी, और जो भी इसमें प्रारूप दिए गए हैं, जो इसमें पॉइंट दिए गए हैं, यदि आप किसी भी बिंदु से आप असंतुष्ट हैं तो आप अपना शिकायत दर्ज करा सकते हैं। जो भी शिक्षक संघ हैं, जो संगठन हैं, वो इस बात को लगातार उठा रहे हैं कि जो आयु की सीमा को सीधे सीधे 20 साल घटा दिया गया है, ये सही नहीं है और अपर एज लिमिट पुराने जैसा ही होना चाहिए। आपकी क्या राय है इस पूरी खबर पर, कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.